हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ब्रांड न्यू TVS Raider 125 के बारे में। जी दोस्तों, इस वीडियो में raider 125 के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, किस बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। काफ़ी दिनों हो गए थे दोस्तों TVS Raider 125 के बारे में बात नहीं किए थे। आप लोगों की तरफ से डिमांड थी कि समीर भाई इसका एक बार रिव्यू करो और TVS Raider 125 के बारे में थोड़ा सा हमें बताओ। सो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। अगर आप TVS Raider 125 जिसमें आपको marvel edition का iron man edition के बारे में अगर आपको जानना है तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें। सो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है, कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले हम अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। जितना दोस्तों हमारे पास पैसा, जितना हमारे पास बजट है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों raider 125 ये iron man edition है, ये आपको वन लाख रुपीज़, एक लाख रुपए के आसपास की जो आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। बात करें दोस्तों इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक दोस्तों हमारे रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग one lakh twenty five thousand, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास की जो आपको ये ऑन रोड प्राइस देखने को मिल रही है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इसके डिटेल रिव्यू में। सबसे पहले दोस्तों इसके फ्रंट लाइट में आते हैं। आप एक चीज़ नोटिस करेंगे फ्रंट में दोस्तों इसमें आपको मेन लाइट में जो है सबसे पहले एलईडी जो डीआरएल लाइट है दोस्तों आपको इस बाइक पे देखने को मिल जाता है। आप देख पा रहे हैं इसकी जो एलईडी डीआरएल लाइट है raider 125 को आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। कंपनी ने काफ़ी अच्छी एलईडी जो डीआरएल लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के मेन लाइट के बारे में। यार मेन लाइट में इस बाइक में आपको फुली एलईडी जो लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। जी हाँ, कंपनी ने फुली एलईडी जो लाइट है दोस्तों इस बाइक में दिया हुआ है। इस लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी है ना वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। काफ़ी अच्छी लाइट है और नो डाउट लाइट की जो क्वालिटी है भाई वो भी आपको जो है बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। इसका लो बीम और हाई बीम जो है दोनों ही काफ़ी पावरफुल लाइट है। दोस्तों इस समय आपको जो टर्न सिग्नल लैम्प देखने को मिलते हैं वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिलते हैं और मेरी नज़रों में अगर वो भी एलईडी होता तो भाई वो ज़्यादा बेहतर हो जाती इस बाइक के लिए। फ्रंट में जो सस्पेंशन मिलता है वो आपको यहाँ पे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को मैं बता दूं फ्रंट में इसमें आप लोगों को जो टायर साइज देखने को मिलती है raider 125 में वो आपको मिलती है लगभग एटी हंड्रेड, अस्सी सौ के आसपास का टायर साइज आपको फ्रंट में मिलता है। बात कर ले ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में दोस्तों इसमें आपको बता दूं टू फोर्टी एम एम, दो सौ चालीस एम एम की जो डिस्क प्लेट है वो आपको दोस्तों इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो ब्रेकिंग प्लेट है इस बाइक में ऑफर किया है। बात कर ले दोस्तों अब इसके इंजन के बारे में। भैया इंजन टाइप में इस बाइक में आपको 11.2 का, सॉरी पहले आप जान लीजिए 124.8 सीसी का air and oil cool three valve single cylinder जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। ठीक, बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये जो बाइक की पावर है ना इसमें आपको काफ़ी अच्छी पावर मिल रही है। ये आपको मिनिमम 11.2 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 11.2 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि दोस्तों कंपनी ने पावर एंड जो टॉर्क है दोस्तों इस बाइक पे बहुत अच्छा दिया है। इसकी जो परफॉर्मेंस है वो आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। परफॉर्मेंस के मामले में काफ़ी अच्छी निकल के आ रही है और परफॉर्मेंस पे मुझे ऐसा लगता है कि कोई डाउट नहीं यार, परफॉर्मेंस भी जो है बाइक बहुत ज़्यादा बेहतर है। फ्यूल सिस्टम में एफआई मिलता है, इसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन आपको बाइक में देखने को मिलता है। प्लस इस बाइक में दोस्तों आप लोगों को बता दूं पाँच गियर देखने को मिलेगा। E twenty B S six Thomson जो इंजन है दोस्तों वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। Bore size fifty three point five M M है, stroke size fifty five point five M M के आसपास का देखने को मिल जाता है। ठीक, तो ये था दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर लें अब इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 65 टू 70 के आसपास का माइलेज जो है दे देती है। जीरो टू हंड्रेड में इसको लगभग जीरो टू सिक्सटी में लगभग 5.9 सेकंड लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है लगभग हंड्रेड किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो दोस्तों हमें इस बाइक में देखने को मिल जाती है। ठीक, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके डिटेल रियर प्रोफाइल में। ठीक है दोस्तों, रियर में टेल लाइट आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छी टेल लाइट कंपनी ने दिया है। रियर में दोस्तों इसमें आपको जो है आ, अब हंड्रेड नाइन्टी के आसपास का जो टायर है जो आपको रियर में देखने को मिलेगा। प्लस रियर में दोस्तों इस बाइक में आपको जो है ना लगभग आपको बता दूं ड्रम ब्रेक आपको इसमें मिलता है। रियर में आपको जो सस्पेंशन है आपको मोनोशॉक सस्पेंशन इस बाइक में देखने को मिलेंगे। बात करें दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में, आपको बता दूं स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको नॉर्मल जो टीएफटी डिस्प्ले है वो आपको दोस्तों इस बाइक में देखने को मिलता है। इसमें आपको जो फीचर है आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, न्यूट्रल इंडिकेटर है, क्लॉक है, गियर इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है, गियर शिफ्ट लाइट है, मैक्सिमम स्पीड रिकॉर्डर है, इकोनॉमिक राइडिंग इंडिकेटर है, प्लस रियल टाइम जो माइलेज है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। मतलब स्पीडोमीटर जो आपको बहुत अच्छा मिल रहा है, काफ़ी सारे फीचर आपको मिलेंगे। बात करें दोस्तों स्पीडो सॉरी डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, आपको बता दूं ये जो बाइक है मिनिमम आपको जो ओवर लेंथ है two zero seven zero M M का है, ओवरऑल जो वीथ है वो आपको इसमें देखने को मिलता है सेवन एट फाइव एम एम का, ओवरऑल हाइट है one zero two eight M M का। प्लस दोस्तों इसमें आप लोगों को ग्राउंड क्लियरेंस वन एटी एम का मिलता है, कर्व आपको वन ट्वेंटी थ्री के जी के आसपास का इस बाइक का आपको देखने को मिल जाता है। यानी कि दोस्तों फीचर्स के मामले में जो है काफ़ी अच्छी निकल कर आती है, प्लस डायमेंशन एंड कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छा है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।